होली हिंदुओं के सबसे प्रमुख त्योहारों में से एक है। इस दिन हर कोई सभी प्रकार के भेदभाव को भूलकर आनंद के सागर में डूब जाता है। लेकिन होली के रंग में इस साल चंद्रग्रहण के रूप में भंग पड़ने जा रहा है। साल का पहला चंद्र ग्रहण होली के एक दिन पहले 25 मार्च को लगने वाला है। आपको बता दें कि इस बार होलिका दहन 24 मार्च को है। हर साल होलिका दहन के अगले दिन ही होली मनाई जाती है, लेकिन उदया तिथि होने के कारण 26 मार्च को चैत्र मास की प्रतिपदा तिथि होगी और इसी कारण 26 मार्च को होली मनाई जाएगी। ऐसे में होलिका दहन और होली के बीच चंद्रग्रहण लग रहा है। पटना के मशहूर ज्योतिषविद डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी ने बताया कि यह चंद्रग्रहण 25 मार्च 2024 को प्रातः दस बजकर तेईस मिनट से शुरू होकर दोपहर तीन बजकर दो मिनट पर समाप्त होगा। यह चंद्रग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए सूतक काल नहीं लगेगा, लेकिन इसका प्रभाव राशियों पर जरूर पड़ने वाला है।
देखिए, 25 तारीख को चंद्र ग्रहण लग रहा है। चंद्र ग्रहण का सूतक काल नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ दृश्य नहीं है, लेकिन चंद्र ग्रहण से संबंधित चीज़ों की जितनी आप उपचार कर सके अपने लिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। सबसे पहले इस दिन जो है निश्चित रूप से ओम सोम सोमाय नमः, ओम चंद चंद्रमसे नमः, ओम चंद्रमा मनुष्यो जातः सूर्यो अजायत श्रोत्रार वायुश्च प्राणश्च मुखादग्निरजायत, चंद्रमा के मंत्रों का आप इस दिन जप कर सकते हैं। और खासकर इस दिन जो है अगर बेहतरी चाहते हैं तो निश्चित रूप से इस दिन जो है श्वेत चीज़ों का, जैसे दूध, दही, चीनी, ये सब जो है आप उजला मिठाई, ये सब दान कर सकते हैं। और ख़ासकर इस दिन जो है आप वस्त्र का भी दान कर सकते हैं, सफ़ेद वस्त्रों का भी इस दिन आप जान दान करें। इस दिन ध्यान रहे कि मंदिर का जो कपाट है, कपाट कम से कम वो बंद रहे और मूर्ति जो है बिल्कुल स्पर्श नहीं होनी चाहिए। और इस दिन जितना हो सके पूजन पाठ करें, दान करें, उससे आपको लाभ मिलेगा।
पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।